Radhika's mother gave her rupees ten point five zero and her father gave her rupees fifteen point eight zero. Find the total amount given to Radhika by the parents. यानी राधिका की मदर उसे दस रुपये पचास पैसे देती है, उसके फादर उसे पंद्रह रुपये अस्सी पैसे देते हैं। तो आपको बताना है टोटल अमाउंट। तो टोटल अमाउंट बताने के लिए हमें क्या करना होता है बताइए? ऐड करना होता है या सब्ट्रैक्ट? यस, हमें इसके लिए ऐड करना होता है, यानी जोड़ना होता है। तो सबसे पहले स्टेटमेंट को लिखेंगे, राधिका's मदर गेव, यानी राधिका की मम्मी ने दिए, कितने रुपए दिए? Rupees ten point five zero. Her, यहाँ पर राधिका के लिए हम हर प्रोनाउन का यूज़ करेंगे। हर फादर गेव, उसके पापा ने कितने रुपए दिए? Rupees fifteen point eight zero. Question में से ही स्टेटमेंट बनाए जाते हैं। Radhika's mother gave her, so Radhika's mother gave, यहाँ पे आप हर भी लिख सकते हो, बीच में हर भी ऐड कर सकते हो, हर गेव हर, इस तरीके से। यानी राधिका की मदर ने उसे कितने रुपए दिए? दस रुपये पचास पैसे, rupees ten point five zero. Her father gave her rupees fifteen point eight zero. Total amount given to Radhika by her parents, the भी लिख सकते हो या फिर हर भी लिख सकते हो, बाय the parents. तो इसके लिए क्या करना होता है, हमें ऐड करना होता है। सो रुपीज़ ten point five zero पहले लिखेंगे, उसी के नीचे लिखेंगे रुपीज़ फिफ्टीन पॉइंट एट ज़ीरो और दोनों को कर देंगे ऐड। अब ये देखिए यहाँ पर एडिशन दिखाई नहीं देगा, इसलिए मैं यहाँ पर कर रही हूँ। ज़ीरो प्लस ज़ीरो क्या हो जाएगा? ज़ीरो। एट प्लस फाइव कितना हो जाएगा? थर्टीन। थर्टीन का थ्री नीचे आएगा, वन इसके ऊपर कैरी ओवर हो जाएगा। पॉइंट है इसके बाद, पॉइंट के नीचे point, one plus five six और वन प्लस वन टू, और आगे रुपीज़ लिखेंगे। So our answer is rupees twenty six point three zero, यानी छब्बीस रुपये तीस पैसे उसे कुल मिला के अपने पेरेंट्स से मिले। So it is very easy to solve the descriptive sums और स्टोरी सम्स ऑफ डेसिमल, यानी दशमलव के स्टोरी सम्स को, बड़े-बड़े सम्स को सॉल्व करना बहुत ही ईजी है। इन क्वेश्चंस को समझना है और ये पता करना है, फाइंड करना है कि इसमें एक्चुअली करना क्या है, ऐड करना है, सब्ट्रैक्ट करना है, मल्टीप्लाई करना है या डिवाइड करना है। वो स्टेटमेंट को पढ़ के ही हमें पता लग जाता है। So if you like this video, please hit the like button, share this video, subscribe our channel and also press the bell icon. Thank you very much.